नमस्कार, good morning everyone, welcome to the online platform of Law Prep Judiciary. देखिए, आज की जो हमारी क्लास है वो क्लास थ्री है Jharkhand Judiciary के लिए, और आज की क्लास में हम क्या-क्या करने वाले हैं वो मैं पहले ही बता देता हूँ। सबसे पहले हम पास्ट ईयर क्वेश्चंस करेंगे GK के, फिर हम आर्टिकल्स करेंगे English के, आर्टिकल्स के बेस पे हम एमसीक्यू करेंगे। एमसीक्यू के बाद में मैं आपको आ, कुछ इंडिया फर्स्ट जो है ना, जैसे कौन लॉ मिनिस्टर थे, कौन प्राइम मिनिस्टर थे, ऐसे कुछ कराऊंगा मैं। उसके बाद फिर GK के एमसीक्यू चलेंगे, और एक और स्पेशल पार्ट है आज की क्लास में, वो है रिवॉल्यूशंस का, कि कौन-कौन से इंडिया के अंदर रिवॉल्यूशंस हुए थे वो भी आज ही हम डिस्कस करने वाले हैं। यानी कि आज की क्लास बड़ी ही बेहतरीन होने वाली है। आइए, तो सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो हमारे लॉ प्रेप का, हाँ, ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों स्टार्ट हो गए हैं। ऑनलाइन तो चल ही रहा है, ऑफलाइन भी स्टार्ट हो गया है। इसकी सारी डिटेल्स जो है यहाँ पे आप बात कर सकते हैं कॉल करके, राइट। हाँ, और हाँ, सबसे पहले पास्ट ईयर क्वेश्चंस पे आ जाते हैं। देखिए, इतने इजी इजी क्वेश्चन आए थे कि दस में से दस लाना बहुत ही आसान हो जाता है। देखिए, अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस, 2011 के सेंसस के हिसाब से which of the following is least populous state, सबसे कम पॉपुलेशन कौन से स्टेट में है बतानी है। यूनियन टेरिटरी नहीं पूछा, स्टेट पूछा है। और स्टेट की अगर हम बात करते हैं तो वो है सिक्किम। ठीक है, सिक्किम जो है लीस्ट पॉपुलेटेड सिटी है या स्टेट है। Which one of the following is a tiger reserve of Jharkhand. देखिए, जो भी झारखंड में रहते हैं उनको तो बहुत अच्छे से पता होगा कि टाइगर रिजर्व कौन सा है। ठीक है, तो फिलहाल मैं बता देता हूं आपको, हाँ, पलामू जो है, पलामू टाइगर रिजर्व झारखंड के अंदर है। ठीक है, हाँ, तीसरा क्वेश्चन देखिए, which one of the following. अच्छा, आज की क्लास में तो मैं झारखंड के हिसाब से भी लेके आया हूं। एक और चीज बता रहा था, झारखंड GK भी मैं थोड़ी सी लेके आया हूं आज, वो डेली हम थोड़ा थोड़ा आप करते रहेंगे। Which one of the following Indian cities is known by the nick name of Deccan Queen. देखिए, डेक्कन क्वीन क्या होता है मैं आपको बताता हूं, है ना, देखिएगा ध्यान से। राइट, बिल्कुल क्लास स्टार्ट है, रिफ्रेश कर लीजिए आप यहाँ पे। हाँ, बिल्कुल क्लास स्टार्ट है। हाँ। देखिए, ये इंडिया का नीचे की साइड का मैप है, ठीक है। हाँ, आ, यहाँ पे वेस्टर्न घाट्स है, यहाँ पे ईस्टर्न घाट्स है, यहाँ पे विंध्या रेंज है, यहाँ पे सतपुरा रेंज है, और ये जो बीच का जो ट्रायंगल बन रहा है इसको हम कहते हैं डेक्कन का एरिया। ठीक है, डेक्कन, डेक्कन प्लेट्यू का एरिया कहा जाता है। अब ये जो डेक्कन प्लेट्यू का एरिया है इसमें एक जगह है जिसको डेक्कन क्वीन कहते हैं, ठीक है, और उसका नाम है पुणे।
ठीक है, पुणे एक्चुअली, आ, मूला मुथा रिवर के ऊपर स्थित है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इस साल का करंट अफेयर्स आ चुका है। हाँ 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 बिल्कुल नोट्स बना लीजिए, बहुत ही फायदेमंद रहेगा आपके। वन लाइनर अगर आप बनाएंगे तो एग्जाम से दो दिन पहले रिवाइज कर सकते हैं, क्लास देखने की जरूरत ही नहीं। Who among the following is the first chief minister, women chief minister in post independence period in India? अब ये भी कोई क्वेश्चन है। हाँ, सुचेता कृपलानी। ठीक है, सुचेता कृपलानी, आप बताइए कौन से स्टेट के हैं। ठीक है, कौन से स्टेट के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which one of the following classical, uh, dance is mainly associated with Andhra Pradesh? देखिए भारतनाट्यम की बात करें अगर हम तो ये तमिलनाडु का है। कथकली की बात करें तो ये क्या है, केरला का। मोहिनीअट्टम भी कहाँ का है, केरला का है। कुचिपुड़ी जो है कहाँ का है, आंध्र प्रदेश का। हाँ वेरी गुड, आ, बिल्कुल सही कहा है आपने। आ, उत्तर प्रदेश की पहली जो विमेन सीएम और इंडिया की भी, आ, सुचेता कृपलानी ही है। इधर से अपन एक और क्वेश्चन याद कर लेते हैं। यूपी आया है तो कथक जो है वो क्लासिकल डांस है किसका, उत्तर प्रदेश का। हाँ, under GST taxation framework, GST की बात हो रही है तो सीजीएसटी का मतलब क्या है बताना है। तो जीएसटी का मतलब हमको पता है गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, ठीक है, और ये जो सी है इसका मतलब होता है सेंटर या फिर सेंट्रल। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगर यहाँ पे एस जी एस टी आता तो इधर एस का मतलब हो जाता है state. Who among the following is the first chief election commissioner? देखिए अगर पहले, सबसे पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर की बात करते हैं तो उनका नाम क्या था, सुकुमार सेन। क्या है, Sukumar Sen, option number B. ये तो वो चीजें हैं जो बचपन से हमको रटी हुई है, जैसे जी वी मावलंकर हो गए, बी आर अंबेडकर हो गए, जवाहरलाल नेहरू हो गए, सुकुमार सेन हो गए, मीरा कुमार हो गई, है ना। हाँ यस यस, ये क्लास इंपॉर्टेंट रहेगी, बहुत ज़रूरी है ये क्लास। अच्छा दूसरी चीज़ एक और मैं आपको बता रहा था, आर्टिकल 324 इलेक्शन कमीशन के बारे में बताता है। और एक interesting question, international, uh, court of justice जिसका हेडक्वार्टर हॉग नीदरलैंड्स के अंदर है, ठीक है, हाँ, जिसमें 15 जजेस की बेंच होती है, 15 जजेस की बेंच होती है। टेन्योर क्या होता है, 9 इयर्स का होता है एक जज का टेन्योर। वहाँ पे इंग्लिश और फ्रेंच भाषा जो है, अ, यूज में आती है। Not only English, not only, uh, Dutch और जर्मन, हाँ, ओनली इंग्लिश एंड फ्रेंच ये आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of the following is a national, uh, monument of India?
अब आप बोलोगे कि सर ये तो सारे ही मॉन्यूमेंट्स हैं। बिल्कुल, ये सब मॉन्यूमेंट्स ऑफ इंडिया है, लेकिन नेशनल मॉन्यूमेंट का मतलब अलग होता है, ठीक है। हाँ, तो नेशनल मॉन्यूमेंट की अगर हम बात करें तो वो इंडिया गेट है। हाँ, रेड फोर्ट, राष्ट्रपति भवन, कुतुब मीनार, ये सब मॉन्यूमेंट्स होंगे, बट फिलहाल इंडिया गेट जो है नेशनल मॉन्यूमेंट है। फिर आगे बढ़ते हैं, इंटरनेशनल योगा डे, ये तो अभी रिसेंटली मैंने कराया था आपको। हाँ, जो लॉन्गेस्ट डे है, लॉन्गेस्ट डे कौन सा होता है? 21 जून। तो इसी को हम क्या कहते हैं, इंटरनेशनल योगा डे मनाया जाता है, राइट। ये बहुत ही बड़ी लड़ाई चली थी, वैसे 10-12 साल लड़ाई चली है, उसके बाद इंडिया को, आ, इंडिया का ही था योगा। हाँ राइट जी। सर जी आपकी तो नौकरी लग गई थी। हाँ, मेरी नौकरी लगी हुई है ना यहाँ पे जी। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की अगर हम बात करें तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट की बात करें तो सर्वपल्ली राधाकृष्णन, टीचर्स डे जिनके बर्थडे पे मनाते हैं हम। फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ आईएनसी थे वोमेश चंद्र चैटर्जी या बनर्जी, सॉरी, हाँ, Bandopadhyay. First prime minister of India Jawaharlal Nehru. First chief election commissioner Sukumar Sen. First viceroy of India थे लॉर्ड कैनिंग। पहले वाइसरॉय का नाम क्या था? Lord Canning. First governor general of India Lord William Bentinck, important question. First chief justice of India H J Kania, ये क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम के अंदर। First speaker of Lok Sabha G V Mavalankar. First home minister Sardar Vallabh Bhai Patel, सबको इंटीग्रेट किया था 535 रियासतों को एक साथ। First chairperson of Lok Sabha Pinki Chandra Ghosh. अब मुझे बताएं, हाँ ठीक है, अब मुझे बताएं कि who was the first women chief justice of Supreme Court, फटाफट से बताएं। uh, दीपक, मैं uh, अभी एक्चुअली झारखंड की तैयारी करा रहा हूँ, झारखंड, और 12 बजे आ, क्या कहते हैं, हाँ, हरियाणा की। जैसे ही ये कंप्लीट हो जाएगा यूपी के लिए जीके स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। हाँ, फातिमा बीवी बिल्कुल सही है, ये वाला भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। आइए अब हम बात करेंगे English के आर्टिकल्स की, ठीक है। हाँ, English के आर्टिकल्स की हम आज बात करने वाले हैं और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। चलिए, आप सबको पता होगा आर्टिकल जो है तीन तरह के होते हैं, ए एन द। मैं बोलता हूं नो, आर्टिकल तो दो तरह के ही होते हैं। हाँ, उन दो में एक ए और एन होता है और एक द होता है, इनका स्पेसिफिक यूज है, ठीक है। हाँ, अब मैं आपको बताऊंगा जी, आ, सुप्रीम कोर्ट की तो फातिमा बीवी है, हाई कोर्ट की जो है ना वो अन्ना चांदी है, ठीक है। अब जो मैं आपको बता रहा हूं ये बहुत जरूरी है, ध्यान रखिएगा। हम्म, आ, एक होते हैं इनडेफिनेट आर्टिकल्स ए और एन, एक होते हैं डेफिनेट यानी कि द। क्या होते हैं, कैसे करना है, कुछ नहीं मतलब अपन को, अपन तो सीधा कंसेप्ट करेंगे। देखिए ए ई आई ओ और यू जो वॉवल्स होते हैं उनके साथ एन नहीं लगता। सारी की सारी बातें पलट दी जी, बचपन से जो करते हुए आ रहे थे पानी फेर दिया सर आपने एक ही सेकंड के अंदर। हाँ, कि ए ई आई ओ यू जो है एन आ, नहीं आएगा, तो फिर क्या मतलब, ठीक है। तो जितने भी हिंदी में स्वर होते हैं, ठीक है, हाँ, स्वर के साउंड से पहले, स्वर के साउंड से पहले एन लगाना है और बाकी सबके साथ ए लगाना है। अब आप बोलोगे कि सर इंग्लिश का हिंदी से लेना देना ही क्या है? बिल्कुल, इंग्लिश का हिंदी से लेना देना है साउंड का, फोनेटिक्स का। जब भी हम कोई लैंग्वेज बोलते हैं ना तो उसका साउंड होता है, ठीक है। तो हिंदी के जो स्वर का साउंड है वही इंग्लिश के अल्फ़ाबेट्स का साउंड होता है, ठीक है। हाँ, जो हिंदी के स्वर और व्यंजन का साउंड होता है वही साउंड क्या होता है, इंग्लिश का भी होता है, तभी वो लैंग्वेज बनती है, वरना लैंग्वेज नहीं बनती, ठीक है। अब बात कर लेते हैं हम, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने लिखा है बोतल, ठीक है, हाँ, और एक यहाँ पे मैंने लिखा है एलिफेंट, बिल्कुल सही बात है। एक मैंने यहाँ पे लिखा है यूनिवर्सिटी, ठीक है, और एक मैंने यहाँ पे लिखा है अम्ब्रेला। आइए देखते हैं, बोतल जो है ब से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, हाँ, तो अ बोतल हो जाएगा क्योंकि ये स्वर नहीं है। स्वर क्या होते हैं, अ आ ई ई उ ऊ ओ औ, इस तरह से, हाँ, ए आई। आ, यहाँ पे एलिफेंट, देखो ए का साउंड आ रहा है ना, तो यहाँ पे एन एलिफेंट हो जाएगा, सिंपल स्टेट, ठीक है, एन एलिफेंट। हाँ, यस यस, मैं क्लास के अंदर हरिया झारखंड GK भी लेके आया हूँ जी, ठीक है, झारखंड GK भी आज की क्लास में है। हाँ, पास्ट ईयर के क्वेश्चन भी है, इंग्लिश के आर्टिकल्स भी है। मतलब आज की जब आप क्लास देखोगे ना पूरी, आपके दिमाग में बैठ जाएगा कि ये अलग लेवल की ही तैयारी चल रही है यहाँ पे जी। अब ये क्या है, यूनिवर्सिटी के अंदर तो य से स्टार्ट हो रहा है और अम्ब्रेला का आ रहा है, इसको यूमरेला नहीं पढ़ते, अम्ब्रेला पढ़ते हैं। तो ये तो स्वर का साउंड नहीं है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अ यूनिवर्सिटी और एन अम्ब्रेला।
ये जरूरी है जी। पीडीएफ जो है पिछले वाली की शायद नहीं दी है मैंने, कोई बात नहीं, आज, अ, घर पे जाके दोनों भेज दूंगा आपको टेलीग्राम पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ देखिए, प का साउंड आ रहा है, अ पर्सन हो गया। य का साउंड आ रहा है यूनियन, तो क्या हो जाएगा? अ यूनियन। हाँ, अम्ब्रेला के साथ में एन लगेगा। देखो ये ईएस ऑफिसर नहीं है, आ, आ का साउंड आ रहा है, आ, तो आईएएस ऑफिसर के साथ में क्या लगेगा? एन लगेगा। एन एनिमल, अब तो एनिमल की डेफिनेशन के अंदर वो रणबीर कपूर की फोटो आती है। हाँ, अ सुपर मॉडल, हाँ देखो ऑन रुपी कॉइन नहीं है ये, वन रुपी कॉइन है। इधर क्या आएगा जरूर बताइएगा आप। अ फ्लावर, फ्लावर फूल, हाँ देखो इसको हॉनेस्ट नहीं बोलते, इसको ऑनेस्ट बोलते हैं। तो ओ का साउंड आ रहा है तो क्या हो जाएगा? एन ऑनेस्ट पर्सन। हाँ, अ यूनिफॉर्म, एन एमएलए। अब एमएलए के साथ एन कैसे आया? तो देखो यहाँ पे एम, एक तो लिखा है मैंगो, तो म का साउंड आ रहा है तो अ मैंगो आएगा, लेकिन यहाँ पे एम ए का साउंड आ रहा है तो an MLA. Once upon a time ही होता है, हमको अच्छे से पता है। तो यहाँ पे अ वन रुपी नोट आता है और ये वाला क्वेश्चन ही जरूरी है। One eyed person, one rupee coin, one rupee note, ये सब जरूरी है, ध्यान रखिएगा। ये हमारा था ए और एन का। अब बात करते हैं हम आर्टिकल the की। देखो मैं बहुत ही सिंपल भाषा में समझाऊंगा और jharkhand Judiciary में जो क्वेश्चन आ सकते हैं वही हम करेंगे, इधर उधर की फालतू बातें हम करेंगे ही नहीं, ठीक है। आपका कोर्स देख लीजिए, आ, समझ लीजिए आप, इतना बड़ा कोर्स है आपका, ठीक है। उसका निष्कर्ष निकाल के मैं आपको एकदम परफेक्ट चीज यहाँ पे पढ़ा देता हूँ। English, English की बात हो रही है, ये English की, ये पढ़ना है आपको, ये पीछे का कचरा क्या है छोड़ना है। ये कर लोगे दस नंबर आ जाएंगे बस, that's it. अब ग्यारह नंबर आ नहीं सकते तो इधर चीज, चीज, दूसरी चीजें पढ़ो मत, ठीक है। हाँ, लॉ आप कहीं से भी पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, बट English की बात अगर आती है यहाँ पे तो मेरे एक्सपीरियंस का यहाँ पे फायदा उठाओ, बस यही मैं आपको कहना चाहता हूँ। हाँ, द सबसे पहला देखिए, जब भी, आ, यूनिवर्सल थिंग होती है कोई, जब भी कोई यूनिवर्सल थिंग होती है, यानी कि ब्रह्मांड में एक ही चीज है वो और एकदम, आ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आर्टिकल the लगता है उसके साथ में, सबसे इंपॉर्टेंट। हाँ, तो जैसे फॉर एग्जांपल the सन हो गया है ना, the universe हो गया, यूनिवर्स एक ही है ना, the universe हो गया, the milky वे हो गया, आ, the moon हो गया, दी अर्थ हो गया, ये सब के साथ में आर्टिकल the लगाते हैं। ये क्या फिक्स है, ठीक है, फिक्स, हाँ, एटसेट्रा। हाँ, दूसरी चीज देखो यहाँ पे, स्पेसिफिक थिंग, जब हम कोई स्पेसिफिक थिंग की बात करते हैं, यानी कि कोई विशेष थिंग, जैसे मैं आपको बताता हूं, ये जो पेन है ये वही है जो मैंने कल वहां पे देखा था। अब वो कल कहां देखा था? वहां देखा था, तो ये पर्टिकुलर पेन हो गया ना। हाँ, अरे आप तो वही हो जो कल क्लास में आए थे, है ना, तो आप क्या हो गए? स्पेसिफिक हो गए। फैमिलियर जब हो जाते हैं स्पेसिफिक थिंग, या फिर हम किसी चीज़ को जानते हैं या फैमिलियर हो जाते हैं, तो उसके साथ में आर्टिकल the लगा देते हैं। ठीक है, हाँ, अरे आपके जैसा जैसा जो टी शर्ट है मैंने उनको भी देखा था, तो आपके जैसा जैसा जो टी शर्ट है वो क्या हो गया? पर्टिकुलर हो गया। ठीक है, इसके बारे में अभी हम एग्जाम्पल लेके बात करेंगे, और मैं नहीं बताऊंगा, आप ही बता दोगे, अभी देख लेना। तीसरा है बिफोर सुपरलेटिव डिग्री। हाँ, फर्स्ट क्लास जो ली थी ना मैंने अभी, आ, उसमें मैंने आपको इस डिग्री के बारे में बताया था, सुपरलेटिव डिग्री के बारे में। ठीक है, slow slower slowest, tall taller tallest, ठीक है, grow grower growest, high higher highest. तो ये जो पीछे वाली जो चीज है, है ना, हाँ, जस्ट अ सेकेंड, फोन का वाइब्रेशन बंद करना भूल गया। टेलीग्राम पे इतने ऐसे आते हैं, इतने ऐसे आते हैं, मैं आपको बता नहीं सकता। ठीक है, हाँ, मच मोर मोस्ट, तो ये जो मोस्ट है वो है यहाँ पे। जैसे फॉर एग्जांपल मैं किसी भी स्टूडेंट का नाम ले लेता हूँ, यहाँ पे जैस्मीन का ले लेते हैं। Jasmine is dash most intelligent girl. ठीक है, हाँ, ये एग्जाम्पल था, है ना, ध्यान रखिएगा, बाकी सब जने ऐसे मत बोलना सर मेरा नाम क्यों नहीं लिया। ठीक है, तो जैस्मीन is the most, तो मोस्ट जो सुपरलेटिव डिग्री है, सुपरलेटिव डिग्री से पहले आर्टिकल the का यूज हो रहा है, बात खत्म हुई। हमेशा होता है, कोई रोक नहीं सकता इसको। ठीक है, ये चीज हो गई एक। हाँ, चौथी चीज, टू डिनोट अ ग्रुप, पूरे ग्रुप को डिनोट करने के लिए भी आर्टिकल the का यूज लगाते हैं। जैसे देखो यहां पे, हाँ, the English speak English, बहुत ही इंटरेस्टिंग सा ये क्वेश्चन है। हाँ, ये वो चीज है जो Jharkhand Judiciary के लिए इंपॉर्टेंट है ना। अगर आप सोच रहे हैं कि दूसरे स्टेट के लिए भी अगर तैयारी कर लेंगे यहाँ से तो पॉसिबल नहीं है, वो अलग होगा। ये मैं सिर्फ Jharkhand Judiciary के लिए बता रहा हूँ। हाँ, the English, अब आप बोलेंगे सर इंग्लिश तो सेम ही होती है सब जगह, बिल्कुल सेम होती है, क्वेश्चन का लेवल भी तो चेंज होता है ना। The English का मतलब यहाँ पे हो जाएगा people of England, यानी कि द लगाते ही सारे के सारे लोग हो गए। क्या हो गए? सारे के सारे लोग हो गए। तो पीपल ऑफ इंग्लैंड सारे जो क्या बोलते हैं, इंग्लिश बोलते हैं, बात ही खत्म हो गई। इसका पीडीएफ, इस क्लास का पीडीएफ बहुत जरूरी है, बहुत ही, मतलब आप मान के चलिए आपके एग्जाम से डायरेक्ट लिंक है इस क्लास का, राइट। और एक और पांचवी चीज, ठीक है, हाँ, वो आर्टिकल द का आ, स्पेसिफिक पर्सन और पर्सन्स के लिए बताता है, जो मैं अभी एग्जाम्पल में आपको बताऊंगा, अभी नहीं बताऊंगा मैं, ये स्पेसिफिक पर्सन या पर्सन्स के लिए लगता है। अगले 3 से 4 मिनट में मैं आपको बताऊंगा। आइए आगे बढ़ते हैं। इसका स्क्रीनशॉट ले सको तो ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ ओके, हाँ, अब अपन क्या है कि मैं सेंटेंस दूंगा, ठीक है, आपको पूरा सेंटेंस बनने के बाद आप उसका आंसर एक साथ डालिएगा, ठीक है, मैं चेक करूंगा। Once upon dash time there was dash king. Dash king was very kind. He has dash, he has dash old minister. Old minister dash old minister हाँ, was very greedy and he wants, he wanted to kill dash king. ठीक है, हाँ, अब एक साथ कर लो सबका। देखो <coughs> 1 2 3 4 5 6, 6 क्वेश्चन है, 6 के 6 फटाफट करो, उसके बाद फिर मैं कराऊंगा। अब आप बोलोगे सर इतना इजी, जी इसी इजी से समझते हैं हम, ध्यान रखिएगा। आज मेरी थोड़ी तबीयत खराब है, हाँ, तो मैं 10 मिनट एक्स्ट्रा पढ़ाऊंगा आपको, ठीक है। ए ए ए द द ना, कुछ तो मिस्टेक है, चलिए देखते हैं। वंस अपॉन अ टाइम, एक बार की बात है, ठीक है, वंस अपॉन अ टाइम एक बार की बात है।
There was a king, है ना, एक बार की बात है, एक राजा थे, ठीक है भाई, हाँ। Dash king was very kind. अब मुझे ये बताओ, राजा चेंज थोड़ी ना हो गया, ये राजा भी तो यही राजा है, लेकिन ये पहले आ चुका है, तो अब हम इस राजा को जानते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, the king, specific, ठीक है, स्पेसिफिक राजा, तो क्या हो जाएगा, हाँ, the king was very kind. He has old minister, यहाँ पे कहीं ओल्ड मिनिस्टर का है क्या नाम, नहीं है, तो he has an old minister, उसका एक ओल्ड मिनिस्टर हुआ करता था। हाँ, अब ये ओल्ड मिनिस्टर वही है। The old minister was very greedy and he wanted to kill dash king. तो किल अ किंग तो होगा नहीं, क्योंकि उसी राजा को तो मारना चाहेगा ना वो, तो क्या हो जाएगा, किल the king. जिस जिसके पूरे सही है वो मी लिख दीजिएगा और अपने पॉइंट बता सकते हैं, जैसे एक में से पाँच आ गए, पाँच में से, सॉरी, एक में से छः आए, पाँच में से छः आए, आप बता सकते हैं। फिर हम आगे बढ़ते हैं। ये आर्टिकल the था, अब आगे बढ़ते हैं। हाँ, आर्टिकल the, अ, जो है यहाँ पे एक और चीज़ बताता हूँ। हाँ, मेरा एक गलत सर एंड ओल्ड गलत, राइट, जस्ट अ सेकेंड है ना, जस्ट अ सेकेंड है ना, मेरे को क्या एक और चीज़ करनी है। हाँ ओके, अब आर्टिकल the के बारे में और कराते हैं ना। हाँ देखिए, <clears throat> article the is used, uh, before name of states. Name of states का मतलब क्या होता है, जैसे यूएसए है, यूके है, है ना, होली बुक्स, ठीक है, हाँ, न्यूज़पेपर्स के आगे, न्यूज़पेपर्स और जो मैगजीन्स है, हाँ, मैगजीन्स के आगे लगता है। और भी आप बताएँ कहाँ कहाँ पे लगता है, मैं आपको बताता हूँ। माउंटेन रेंज के साथ में, माउंटेन रेंजेस के साथ में, बड़ी बड़ी शिप्स के साथ में, बड़ी बड़ी ट्रेन्स के साथ में, ओशियंस एंड रिवर्स के साथ में, ठीक है, हाँ, होटल्स के साथ में, उसके आगे हमेशा आर्टिकल द लगाया जाता है, ठीक है। हाँ, ग्रुप के साथ में, सभी के साथ में आर्टिकल द लगाते हैं। रिवर्स हो गया, सी हो गया। हाँ, चलिए देखते हैं कैसे। जैसे dash Hindu is the best newspaper, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? The Hindu. USSR, United States of sovereign Russia, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे? द आ जाएगा। मॉन्यूमेंट्स, बिल्कुल, हुमायूं टूम, हुमायूं टूम, तो उसके आगे क्या लगेगा? आर्टिकल द लगेगा, बिल्कुल सही है। उसके साथ देखते हैं माउंटेन रेंजेस, देखो यहाँ पे अरावलीज, गुरु शिखर, पर्वतमाला होता है तो उसके साथ में तो आर्टिकल द लगता है, लेकिन अगर एक ही चोटी होती है, एक ही पीक होता है तो उसके आगे कुछ नहीं लगता। सेम इसी तरह से, हाँ ध्यान रखिएगा, होटल्स, द ओबरॉय, तो द ओबरॉय हो गया यहाँ पे, बिल्कुल परफेक्ट है। आ, holy books, the Gita, the Bible, है ना, द रामायण, द महाभारत। फिर स्टेट्स के साथ हो गया, ओशियंस के साथ में the Pacific Ocean, the Titanic, the French यानी कि पीपल ऑफ फ्रांस, सारे के सारे इसके अंदर काउंट हो गए। हाँ, एक स्पेशल रूल है, ठीक है, आर्टिकल द का एक स्पेशल रूल है जो मैं आपको बताता हूं, बहुत ध्यान से सुनिएगा। हाँ, the vice principal and the, बहुत बहुत ध्यान से सुनिएगा इस रूल को, बहुत जरूरी है। The vice principal and the professor dash died. एक हैज लगाना है, एक हैव लगाना है, ठीक है। हैज लगता है सिंगुलर के साथ, हैव लगता है प्लूरल के साथ, ठीक है। The vice principal and professor dash died, ठीक है। अब देखो ध्यान से इस चीज को थोड़ा सा ध्यान से देखिए अगर, तो इन दोनों में एक फर्क है। यहां पे द कितनी बार आया है? दो बार। एंड लगा हुआ है बीच में, बिल्कुल सही है। यहां पे द आया है एक बार, एंड तो लगा है लेकिन एक ही बार आया है। तो जब आ, सिंपल और लोकल लैंग्वेज में अगर आपको समझाऊं तो जब आर्टिकल द एक ही बार आए तो वो एक ही पर्सन है, तो ये दोनों एक ही पर्सन है, हो सकते हैं, है ना। जैसे आपके GK gs के और इंग्लिश के टीचर कौन है? एक ही है, है ना, वैसे ही। तो the vice president, the vice principal and professor has died, और ऊपर वाले का क्या हो जाएगा? Have died. दो था तो दो के साथ में प्लूरल हो गया, इस तरह से आएगा। अभी इसका टेस्ट लूंगा मैं, अभी हाथों हाथ ही लूंगा।
हाँ, द रिवर आएगा, द पैसिफिक ओशन आएगा, दुबई के साथ कुछ नहीं आएगा। दुबई सिटी का नाम है, किसी भी सिटी के नाम के आगे नहीं आता है। हिमालयाज के साथ द आएगा, द ब्रह्मपुत्र रिवर आएगा, the UAE, UAE group of nations है, गल्फ कंट्रीज है, ये नहीं है। माउंट एवरेस्ट के साथ नहीं आएगा क्योंकि हिमालयाज के साथ द आता है। हाँ राइट, हाँ हाँ अभी वापस समझाते हैं जी, सिंपल भाषा में और समझाता हूं मैं, बिल्कुल और भी सिंपल। जैसे ये क्वेश्चन आ गया, हाँ, एक में इज आएगा, एक में आर आएगा, ठीक है। इज तो सिंगुलर के साथ आता है और आर किसके साथ आता है, प्लूरल के साथ। The professor and the principal, the professor and principal, and तो दोनों में लगा है, हाँ, लेकिन पहले वाले में द कितनी बार लगा है, दो बार। तो द प्रोफेसर अलग है, प्रिंसिपल अलग है, दोनों अलग अलग पर्सन है। अलग अलग पर्सन का मतलब दो जने हो गए, दो जने हो गया तो बहुवचन यानी कि प्लूरल हो गया, तो यहां पे क्या लगेगा, आर। लेकिन यहां पे द कितनी बार है, एक ही बार है, एक ही बार है, एंड से कोई मतलब नहीं है। ये प्रोफेसर और प्रिंसिपल जो है ये एक ही पर्सन है, वन, यानी कि एक मतलब सिंगुलर, और सिंगुलर के साथ में हम क्या लगाते हैं, इज। क्या ये चीज क्लियर हुई आप लोगों की? हाँ, फटाफट से बताइएगा क्या ये चीज क्लियर हुई? हाँ, मैं तो वापस बता सकता हूँ, मैं कम से कम 100-200 बार आराम से बता सकता हूँ। हाँ, इरिटेट भी नहीं होता मैं तो, ऐसा टीचर हूँ जी। हाँ हाँ बिल्कुल, इंग्लिश का पार्ट जो मैं पहले पढ़ाया, जो मैं अभी पढ़ा रहा हूँ, इंग्लिश ग्रामर तो सेम ही रहती है। हाँ, बस अलग-अलग judiciary एग्जाम्स के हिसाब से क्वेश्चंस का लेवल चेंज होता रहता है बस, और कुछ भी नहीं है। एमसीक्यू, चलिए फिर आपका टेस्ट ले लेते हैं अभी हाथों हाथ ही। हाँ, बताएं इसका answer. Beijing is dash largest city of China. क्या आएगा यहां पे, ए आएगा, एन आएगा या द आएगा? फटाफट से बताएं। हाँ, ए, एन या फिर द, जल्दी से बताएं। परफेक्ट परफेक्ट, हाँ ए द, ठीक है। देखिएगा बहुत ध्यान से, ये लिखा है लार्जेस्ट, क्या लिखा है, लार्जेस्ट। यह है सुपरलेटिव डिग्री, और सुपरलेटिव डिग्री से पहले क्या आता है, द लगाते हैं। Beijing is the largest city of China, खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। She wants to become dash architect. हाँ, बीजिंग is city ना, हाँ बिल्कुल, बीजिंग से पहले द थोड़ी ना आ रहा है, बीजिंग से पहले द नहीं आ रहा है, इसके आगे द लगाना तो क्राइम है, गुनाह है। हाँ, she wants to become an architect, architect बनना चाहती है, बिल्कुल ठीक है, बहुत बढ़िया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, एक और जी, इसको इंग्लिश को GK में डालते हैं अब। हाँ, प्रिट्जकर प्राइज जो है ना, प्रिट्जकर प्राइज, ठीक है, ये आर्किटेक्ट के लिए होता है। Next question, I saw dash one eyed person, मैंने एक, अ, एक आंख के बच, अ, बच, अ, क्या कहते हैं पर्सन को देखा, उसकी एक ही आंख थी। गजब। हाँ, वन को व से पढ़ते हैं हम तो क्या हो जाएगा, अ। I saw a one eyed person, बिल्कुल परफेक्ट है। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। We had dash very nice meal, dash vegetable were specially good. ठीक है, हाँ, हमने एक बहुत ही अच्छी मील ली है और जो वेजिटेबल है वो खासकर बहुत अच्छे हैं। तो we had a very nice meal, एक बहुत अच्छी, अ, मील ली है हमने। हाँ, उसमें जो वेजिटेबल्स थे, the vegetable were specially good, तो ए और द कहाँ है, ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Dash penguins live in the south pole. हाँ, we never use articles या article the with name of animals. ठीक है, हाँ, किसी भी एनिमल्स के नेम के साथ कभी भी आर्टिकल the का यूज नहीं लगाते। तो यहां पे क्या आएगा, no article, option number D. अब मैं एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूं आपको, वो आपको बताना है, ठीक है। हाँ, dash oranges are very, uh, expensive. हाँ, एक्सपेंसिव की जगह कॉस्टली भी आ सकता है। डैश, जस्ट अ सेकेंड है ना, dash oranges of Nagpur are very juicy. ठीक है, नागपुर के ही, अ, फेमस है। हाँ देखो, ऑरेंजेस है, प्लूरल है, तो ए और एन तो लग नहीं सकता क्योंकि ए और एन तो सिंगुलर के साथ में लगता है। ठीक है, और यहाँ पे कोई भी तरह के पर्टिकुलर ऑरेंजेस की बात नहीं हो रही तो कुछ भी नहीं लगाना। ठीक है, no article. Very good Nitya, very good. हाँ, ऑरेंजेस ऑफ नागपुर, अच्छा पर्टिकुलर रीजन के नाग, आ, ऑरेंजेस हो गए ये तो, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, the oranges of Nagpur are very, uh, juicy. बिल्कुल परफेक्ट है, बहुत ही बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। They stayed only dash day at the hotel, वो सिर्फ एक ही दिन जो है होटल में रुके। फटाफट बताएँ इसका आंसर क्या होगा। They stayed only dash day at the hotel, एक ही दिन की बात हो गई यहाँ पे। हाँ ठीक है, तो यहाँ पे हो जाएगा they stayed only a day. ठीक है, only a day, uh, at the hotel. Next question पे चलते हैं। One words, one who copies from writers, ओहो, जो राइटर्स की कॉपी करे, ठीक है, उसको हम कहते हैं प्लेगियरिस्ट। ठीक है, हाँ, और इस प्रोसेस को हम कहेंगे प्लेगियरिज्म। इसकी स्पेलिंग गलत लिख दी मैंने, है ना, जस्ट अ सेकेंड। हाँ, प्लेगियरिज्म का मतलब होता है साहित्यिक चोरी। ठीक है, किसी का काम चुरा लेना, उसको हम प्लेगियरिस्ट कहते हैं। फियर ऑफ हाइट्स को हम कहते हैं एक्रोफोबिया। क्या कहते हैं भाई? एक्रोफोबिया। हाँ, वन हु हेट्स, uh, पीपल, तो इसको हम कहते हैं मिसएंथ्रोपी या मिसएंथ्रोपिस्ट। ठीक है, मिसएंथ्रोपिस्ट का मतलब क्या होता है, जो, आ, लोगों से क्या कहता है, हेट करता है। Open to more than one interpretation, not having one obvious winner, यानी कि अस्पष्ट बात, और अस्पष्ट बात की अगर हम बात करते हैं तो इसे हम कहते हैं एम्बिगुअस। एम्बिगुअस, एम्बिगुअस का मतलब होता है अस्पष्ट, यानी कि कोई तरह का पता ना होना। वन वर्ड्स। देखिए यहाँ पे बहुत ज़रूरी पार्ट है ये आपके, अ, हरियाणा जुडिशरी की तैयारी के लिए, जो मैं आपको बताऊंगा वही याद रखना, इसके अलावा याद नहीं रखना। ग्रीन रिवॉल्यूशन एग्रीकल्चर से था, father of green revolution M S Swaminathan. आ, देखिए, आ, वन थाउजेंड परसेंट चांस है ये वाला क्वेश्चन आने का। एम एस स्वामीनाथन, हाँ हाँ, Jharkhand Judiciary, Jharkhand Judiciary के लिए बहुत ज़रूरी है। एम एस स्वामीनाथन जो है ये बहुत ही ज़रूरी है। अब बात आती है क्यों इनकी रिसेंटली डेथ हुई है, ठीक है, हाँ दो महीना हो गया और आपका एग्जाम आ गया, तो स्ट्रॉन्ग इंस्टिंक्ट है अपने कि ये आने की संभावना है। वाइट रिवॉल्यूशन की बात करें अगर हम, हाँ हाँ इनको अच्छा हाँ एक और चीज, हाँ कल या परसों मोदी जी ने अनाउंसमेंट किया है कि इनको भारत रत्न भी मिलेगा। राइट राइट बिल्कुल, वेरी गुड नीतीश पांडे, बहुत ही बढ़िया। अभी कल परसों की न्यूज थी, हाँ इनको भारत रत्न भी मिल रहा है, तो दो दो चीजें हैं यहाँ पे, तो कितना इंपॉर्टेंट हो गया सोच लो आप यहाँ पे। वाइट रिवॉल्यूशन और ऑपरेशन फ्लड मिल्क और डेयरी प्रोडक्ट्स के साथ है। फादर ऑफ, ये फादर्स है ना ये सब, हाँ फादर ऑफ वाइट रिवॉल्यूशन की बात करें तो doctor Verghese Kurien, very very important. ये तो समझ लो आ, एक हजार स्टार क्वेश्चन है, हाँ और ये ठीक है। ब्लू रिवॉल्यूशन की बात करें अगर हम, बिल्कुल चौधरी चरण सिंह को भी मिला है, हाँ, और नरसिम्हा राव को भी मिला है, राइट। ब्लू रिवॉल्यूशन की बात करें तो ये फिशरीज के लिए था, यानी कि मराइन कल्चर, और ये याद नहीं रखना। गोल्डन रिवॉल्यूशन की बात करें अगर हम, आ, याद नहीं रखना, ठीक है, नहीं याद रखना, जो चीज बोल रहा हूं वही याद रखनी है। सिल्वर रिवॉल्यूशन एक्ट की हो रही है बात, नहीं याद, नहीं ये तो याद रखना है। हाँ येलो रिवॉल्यूशन की बात करें तो ऑयल सीड्स है, सैम पिट्रोडा नाम याद रखना है। पिंक रिवॉल्यूशन याद ही नहीं रखना, ठीक है, जो बोल रहा हूं वही याद रखना है, बाकी ऐसी तो बहुत सारी चीजें हैं तो अपन कितना कितना याद करेंगे, तो वो सब नहीं याद करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। गोल्डन फाइबर जूट याद रखना है। एवरग्रीन रिवॉल्यूशन के जो थे आ, फादर, उनका नाम था एम एस स्वामीनाथन, ये याद रखना है। Black revolution petroleum very very important, double star, not important, not important. Grey revolution fertilisers. एक और चीज का ध्यान रखना है, Norman Borlaug is known as the father of green revolution. Norman Borlaug को जो है फादर ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन बुलाया जाता है। Where in India doctor M S Swaminathan is entitled with the same. अगर दुनिया की बात करें ग्रीन रिवॉल्यूशन की तो उनका नाम क्या है, नॉर्मन बोरलॉन्ग। अवार्ड्स मिलते हैं इंडियंस को बहुत मिलता है। और इंडिया की बात करें तो M S Swaminathan, one of the finest personalities of India.
हाँ, फटाफट से इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Who was, uh, sorry, who led the famous Bardoli Satyagraha? Bardoli Satyagraha जो है वो किसने लेड किया था, जल्दी से बताएं। मोरारजी देसाई, सरदार वल्लभ भाई पटेल, महात्मा गांधी या फिर गुलजारी लाल नंदा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है ये, ध्यान रखिएगा। हाँ राइट, वेरी गुड। 1928 का बारदौली सत्याग्रह वल्लभ भाई पटेल ने किया था लेड। ठीक है, पीछे से जो बारदौली के लोग थे वो चिल्ला के बोले कि यही हमारे सरदार है, तो यहीं से उनका नाम क्या आया, Sardar Vallabh Bhai Patel, option number B. Next question पे चलते हैं। The hardest substance available on earth is, सबसे ज्यादा हार्डेस्ट सब्सटेंस जो है अर्थ पे कौन सा है? यस बंटी, बिल्कुल मैं आ, उसका पीडीएफ घर जाके डाल दूंगा दो बजे तक, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आए फटाफट से। बिल्कुल, डायमंड सबसे ज़्यादा वो, और वो भी नॉन मेटल है, मेटल भी नहीं है, नॉन मेटल है। Which of the following is used as a lubricant? इसमें से कौन सा लुब्रिकेंट के यूज में फॉर्म ले सकते हैं? लुब्रिकेंट क्या होता है? गाड़ियों में हम डालते हैं ऑयल, ठीक है, उससे रिलेटेड है। तो ये जो लेयर्स होती है ना उसकी बहुत ही सॉफ्ट होती है, ठीक है, तो वो होता है ग्रेफाइट। क्या नाम है? ग्रेफाइट, ध्यान रखिएगा। हाँ, graphite is the right answer, बिल्कुल option number A. Next question पे चलते हैं। Who among the following was called by Jahangir as English Khan? Jahangir के दरबार में दो uh, बड़े बड़े ब्रिटिशर्स आए थे, ठीक है, उनमें से एक का नाम था सर थॉमस रो और दूसरे का नाम था विलियम हॉकिंस, ठीक है, तीसरे चौथे का नाम नहीं आता है। इन दोनों में से एक को, हाँ ठीक है, एक को जहांगीर ने इंग्लिश खान कहा था, तो वो थे विलियम हॉकिंस, क्योंकि सर थॉमस रो उनके पोजीशन के अंदर थोड़े डाउन थे और विलियम हॉकिंस ऊपर थे, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, option number B. Next question पे चलते हैं। Who among the following leaders joined Gandhi ji in Champaran Satyagraha? देखिए गांधी जी 1915 में आए थे, 1916 में पब्लिक अपीयरेंस दिया, 1917 में चंपारण सत्याग्रह किया, 1918 के अंदर अहमदाबाद मिल स्ट्राइक और खेड़ा सत्याग्रह किया, ठीक है। हाँ, फिलहाल यहाँ पे बात कर लेते हैं कि चंपारण सत्याग्रह में गांधी जी से कौन मिला था, कौन जुड़ा था, नाम करते हैं, और उन पर्सनैलिटी का नाम है राजेंद्र प्रसाद।
बहुत ही मामूली सा पर्सन थे ये और एकदम शांति से रहते थे, राइट। एकदम ऑनेस्टी की जो मिसाल दी जाती है वो राजेंद्र प्रसाद का नाम आता है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। In which year Montagu Chelmsford reforms was formed? Montagu Chelmsford reforms, देखिए बात इतनी सी है, 1909 के अंदर मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स आए थे। आ, जो मिंटो है इन्हें फादर ऑफ कम्युनल इलेक्ट्रोट कहते हैं, लॉर्ड मिंटो को, याद रखिएगा। और जो मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म आए थे ये 1919 के अंदर आए थे, simple as that. Next question पे चलते हैं। Who had introduced the first newspaper in India? Bengal Gazette नामक जो अभी भी चल रहा है, मजे की बात है ये जो बंगाल गैजेट है ये अभी आज दिन तक चल रहा है ये, तो ये करने वाले का नाम क्या था, पहली बार इंट्रोड्यूस किया था? James Augustine Hissey, Hicky, option number C, James August Augustus Hicky. हाँ, लॉर्ड चेम्सफोर्ड वाइसरॉय थे, बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of the following charters transformed the governor general of Bengal? यहां पे थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा। First governor general of Bengal जो थे उनका नाम था वॉरेन हेस्टिंग्स। बहुत ही करप्ट आदमी था ये वॉरेन हेस्टिंग्स, ठीक है। फिर क्या है कि ये जो गवर्नर जनरल ऑफ, आ, क्या कहते हैं, बंगाल की पोस्ट को हटा के, हाँ, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया की पोस्ट ले आए, क्योंकि इंडिया तब तक उनके पास काबू में हो गया था। तो first governor general of India की बात करें तो उनका नाम था लॉर्ड विलियम बेंटिक, ठीक है। और ये हुआ था 1833 के दौरान। क्या हुआ था? Charter act of 1833, right. हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ, who founded the Agra city? Agra city किसने फाउंड की थी बताना है। बहलोल खान लोदी, इब्राहिम लोदी, मालिक सुल्तान शाह लोदी या फिर सिकंदर लोदी। इसके लिए हमको थोड़ा सा डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। अब मैं पाँच मिनट आपको दिल्ली सल्तनत का कुछ पार्ट कराने जा रहा हूँ और इसको आपको एक अच्छे से सुनना है। जो मैं आपको सुना रहा हूँ उसको सिर्फ क्या करना है, सुनना है, that's it. Bahlol Khan Lodi की बात, सॉरी पहले तो इसका आंसर कर देते हैं, सिकंदर लोदी, ठीक है। हाँ, अब जो मैं बोल रहा हूँ वो सुनना है आपको। सबसे पहले स्लेव डायनेस्टी आई, ठीक है, 1206 के करीब जब आ, कुतुबुद्दीन ऐबक के जो गुरु थे मोहम्मद गौरी, उनकी डेथ हो गई। तो आ, सबसे पहले जो थे उनका नाम था कुतुबुद्दीन ऐबक। ठीक है, हाँ, कुतुबुद्दीन ऐबक का जो स्लेव था वो था इल्तुतमिश। कौन था? इल्तुतमिश। हाँ, इल्तुतमिश। कुतुबुद्दीन ऐबक तो फाउंडर थे, हाँ, और फर्स्ट दिल्ली के सुल्तान ये थे। क्यों थे फर्स्ट दिल्ली के सुल्तान? क्योंकि जो सबसे पहले कुतुबुद्दीन ऐबक थी उनकी कैपिटल लाहौर थी और इल्तुतमिश की कैपिटल क्या थी? दिल्ली। इल्तुतमिश को स्लेव ऑफ स्लेव बुलाते हैं। फर्स्ट महिला शासक जो ऑफ इंडिया, मुस्लिम महिला, वो थी Razia Sultan, first female ruler, Muslim है ना। हाँ, रजिया सुल्तान के बाद में बहुत सारे किंग आए थे। हाँ, फिर आया Balban. Balban second founder of Ilbari dynasty. Balban आए, बलबन के बाद काइक्यूबाद आए थे, वो सब खत्म हो गया। उसके बाद स्लेव डायनेस्टी के बाद में खिलजी डायनेस्टी आई। खिलजी डायनेस्टी, खिलजी डायनेस्टी के जो फाउंडर थे, बहुत ज़रूरी है ये चीज़, कहीं से भी एक क्वेश्चन अगर आ गया ना तो काम हो जाएगा अपना। ठीक है, खिलजी डायनेस्टी के जो फाउंडर थे उनका नाम था जलालुद्दीन, जलालुद्दीन खिलजी। हाँ, उनके बाद आए अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी जिन्हें हम आ, बहुत ही क्रूअल राजा नाम से बुलाते हैं, बट वो क्रूअल नहीं थे। हाँ, blood and iron policy by Balban, ये ब्लड एंड आयरन पॉलिसी वाले थे। खिलजी डायनेस्टी के बाद में तुगलक डायनेस्टी आई। कौन सी आई भाई? तुगलक डायनेस्टी। तुगलक डायनेस्टी के फाउंडर का नाम जो था गयासुद्दीन तुगलक था, गयासुद्दीन तुगलक। और दूसरी बात मजे की है, जो गयासुद्दीन तुगलक के बाद जो राजा आए थे उनका नाम था मोहम्मद बिन तुगलक, वो जो पागल राजा नाम से जिसे बुलाया जाता है। मोहम्मद बिन तुगलक के बाद उनके चचेरे भाई, ठीक है, कज़न ब्रदर जो है वो आए थे फिरोज शाह तुगलक। और फिरोज शाह तुगलक को तो आप सब जानते ही हैं। बाकी के वीक रूलर्स थे। तुगलक डायनेस्टी ने सबसे ज़्यादा रूल किया, ज़्यादा साल तक, ठीक है। उसके बाद आई सैयद डायनेस्टी। सैयद डायनेस्टी, सैयद डायनेस्टी के जो फाउंडर थे उनका नाम था खिजर खान। यही याद रखना है, खिजर खान। हाँ, खिजर खान के बाद में लास्ट जो डायनेस्टी थी वो थी लोधी डायनेस्टी।
लोधी डायनेस्टी के जो फाउंडर थे उनका नाम था बहलोल लोधी। ठीक है, उसके बाद आए सिकंदर लोधी। सिकंदर लोधी ने ही आगरा का फाउंडेशन किया था। सबसे पहले आगरा कैपिटल बनाने वाले का नाम क्या था? सिकंदर लोधी था। उसके बाद लास्ट आए इब्राहिम खान लोधी। ठीक है, और इब्राहिम खान लोधी हार चुके थे बाबर से और फिर मुगल सल्तनत आ गया था। बात खत्म। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। Who among the following was the first president of Constituent Assembly? 10,000% ये स्टूडेंट्स गलत करेंगे। जब तक मैं पानी पीता हूं, हाँ आप फटाफट से जो है इसका आंसर करिए। 10,000% है कि ये स्टूडेंट्स गलत करते हैं। हाँ जल्दी से बताएं। बी डी है ना? हाँ मैंने आपको क्या कहा था, 10,000% स्टूडेंट गलत करते हैं। तो सबसे पहले मैं डी को काटता हूं, फिर सी को काटता हूं और फिर सचिंद्रनाथ सिन्हा को काटता हूं। ये क्या हो गया सर, हमने तो यही पढ़ा था। हाँ आपने तो हमारा मतलब आप ऐसा बोल रहे हैं कि हमको आता ही नहीं है कुछ। तो मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले तो इसका आंसर क्या है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगर आपसे पूछते हैं, दो क्वेश्चन होते हैं, हाँ, who was the president of Constituent Assembly in inaugural meeting? Inaugural meeting का मतलब होता है जो सबसे पहली मीटिंग हुई थी उसमें। और दूसरा, who was the temporary president? जब ये दोनों आते हैं तो इसका आंसर क्या है, सचिंद्र नाथ सिन्हा है। ठीक है, टेम्पररी पूछा जाता है तो ही लगाना है, लेकिन जब यहां लिखा है who among the following was the first president of Constituent Assembly, तो एकमात्र पर्सन थे वो doctor Rajendra Prasad. That's it. हाँ, क्वेश्चन में टेम्पररी लिखा हुआ होना चाहिए या फिर इनोग्रल मीटिंग लिखा हुआ होना चाहिए, तभी होता है। यही क्वेश्चन का लेवल होता है, <coughs> ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन पे। Which state government recently decided that no Gorkha citizen will be prosecuted under the Citizenship Act 1955? यानी कि कोई भी गोरखा पीपल अब जो है प्रोसिक्यूट नहीं होंगे। किसके द्वारा है ये? तो इसका आंसर है आसाम। अब मैं थोड़ा सा फास्ट चलूंगा क्योंकि समय कम है और मुझे फटाफट कराना है जो आज लेके आया हूं। अंडमान और निकोबार आइलैंड्स की अगर हम बात करते हैं तो वो कैलकाटा हाई कोर्ट में आता है। ठीक है, और जो लक्षद्वीप है हाँ, लक्षद्वीप जो है वो आ, केरला हाई कोर्ट में आता है। ठीक है, next question, by virtue of which of the following article the constitution may be called the constitution of India. ठीक है, हाँ, वो किस में लिखा है? तो आर्टिकल 393 के अंदर लिखा है। ये तो बच्चे बच्चे को पता होना चाहिए। हाँ, article 393। Next question, which of the following features of Indian constitution has been borrowed for Irish constitution. अरे आयरलैंड से क्या लिया गया है? तो आयरलैंड से लिया गया है directive principles of state policy. Next question, who was the first education minister of India? Maulana Abul Kalam Azad, यही तो थे first education minister of India. Who was the first law minister of India? Doctor B R Ambedkar. हाँ, एक बेल मेटल होता है, हाँ, मंदिर के अंदर घंटी होती है लगा हुआ, एक बड़ा सा घंटा भी होता है, उसको बेल कहते हैं। उस बेल मेटल से बना होता है वो, उसके अंदर कॉपर का पार्ट होता है और टिन का पार्ट होता है। टन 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 से आप टिन याद रख सकते हैं, और कॉपर तो होता ही है क्योंकि उसका कलर कॉपरिश होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हॉटेस्ट प्लेनेट की बात करें सोलर सिस्टम में तो मरकरी नहीं है वो, भले ही सबसे पास में मरकरी आता है लेकिन मरकरी नहीं है, <coughs> वीनस है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Who was the first attorney general for India? तो यही है बिल्कुल, एम सी सीतलवाड़ ही है first attorney general of India. ठीक है, हाँ। In which state is the world's tallest statue of Lord, अच्छा स्लीपिंग बुद्धा की जो है सबसे टॉलेस्ट मूर्ति कहाँ पे बनी है? ठीक है, तो ये तो वो बुद्ध पार्क है एक बिहार के पटना में, पटना में है ये बिहार, राइट। अच्छा, इधर से थोड़ा हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस कर लेते हैं अपन यहाँ पे। पाटलिपुत्र की अगर हम बात करें तो वो उदाईन ने स्टार्ट की थी, और पटना नाम पहले सबसे पहले देने वाले का नाम था Farid Khan, Farid Khan also known as Sher Shah Suri. क्या नाम है इनका? Sher Shah Suri. Next question पे चलते हैं। ये देखिए फोटो देखिए आप, शानदार फोटो है ये। हाँ, यहाँ पे जाके बहुत सारे लोग फोटो खिंचा सकते हैं। हाँ, where has the thirty fifth Surajkund international crafts Mela? देखिए पैंतीसवां, अरे यार ये तो पुराना हो गया ये क्वेश्चन, ठीक है, ये तो थर्टी सिक्स्थ भी आ गया है, इसका आंसर फरीदाबाद है, बट आपको ये नहीं पढ़ना है, क्रॉस, ये पुराना हो गया question. In which state India's first paperless state assembly, ठीक है, फर्स्ट पेपरलेस स्टेट असेंबली जो है वो कहाँ पे हुआ था? तो उसका आंसर है नागालैंड। केरला भी है बट नागालैंड की बात हो रही है। सौ फीट ऊंचा है, गजब।
द, uh, भीतरी पिलर इंस्क्रिप्शन जो है, ये इंस्क्रिप्शन है, ये एक्चुअली गुप्ता डायनेस्टी का है, स्कंद गुप्त के टाइम, स्कंद गुप्त के टाइम में ये किया गया है। स्कंद गुप्त समुद्रगुप्त के बेटे ही थे। हाँ, Ashoka has been particularly influence by, सम्राट अशोक जो है वो, आ, एक बुद्धिस्ट मोंक उपगुप्त से, आ, थोड़ा सा क्या कहते हैं उसको, प्रभावित हो गए थे और फिर उन्होंने अपने धर्म का रास्ता स्टार्ट कर दिया था, अधर्म खत्म किया था। Next question, during Kanishka's reign, देखिए कनिष्क की बात करें तो ये कश्मीर के थे, ठीक है, कश्मीर पे रूल करते थे ये सेवन एडी के अंदर, और, आ, इन्होंने एक नया कैलेंडर भी किया था और ये कुषाण डायनेस्टी के थे, कुषाण डायनेस्टी। हाँ, इन्होंने फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल भी कराई, इन्होंने फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल भी कराई थी। कहाँ पे? आ, कुंडलवन, कुंडलवन या कुंडल ग्राम भी बुलाते हैं उसको। हाँ, ये कहाँ पे थी? कश्मीर के अंदर, है ना। और उस समय जो ये पुरुषपुरा करके जात अभी पेशावर बुलाते हैं, उसका था यहाँ पे। हाँ, नहीं वो साका एरा नहीं है ये, इन्होंने भी एक कैलेंडर स्टार्ट किया था लेकिन उसका नाम साका एरा नहीं था जी। Next question, Harshacharita the biography of Harsha was written by Banabhatta. Banabhatta ने किया था हर्षचरित्र। आ, हाँ right. Who wrote Ashtadhyayi? Ashtadhyayi लिखने वाले का नाम था पाणिनि। क्या नाम है? ऑप्शन नंबर ए पाणिनि, बिल्कुल परफेक्ट है। Who is regarded as the second Alexander? तो सेकंड अलेक्जेंडर की अगर हम बात करते हैं, हाँ, तो उनका नाम है अलाउद्दीन खिलजी। अच्छा, अलाउद्दीन खिलजी का दूसरा नाम बताता हूं मैं आज आपको, अली गुरु शास्प। गुरु शास्प, हाँ, अली गुरु शास्प नाम है इनका असली। देखिए यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज लाया हूं आप लोगों के लिए। Capital of Jharkhand is Ranchi, official language of Jharkhand Hindi, largest city in Jharkhand जो है दुमका है, Dumka city. First governor of Jharkhand का नाम क्या है? प्रभात कुमार। सबसे पहले गवर्नर का झारखंड का जो है, अ, Prabhat Kumar. National bird of Jharkhand is koel. State flower of Jharkhand जो है वो है पलाश, ठीक है। हाँ, ईयर बिकेम अ स्टेट 2000 में ये, अ, झारखंड स्टेट बना था। First chief minister of Jharkhand की अगर हम बात करें तो उनका नाम था बाबूलाल मरांडी। हाँ, आ, सब कैपिटल ऑफ झारखंड दुमका है, ये लिख दीजिए। हाँ, सब कैपिटल, ठीक है। हाँ, ईयर झारखंड बिकेम 15 नवंबर। जी नित्या, वो पता नहीं है मुझे, सा-, विक्रम संवाद विक्रमादित्य ने किया था शायद, आई थिंक। हाँ, फर्स्ट गवर्नर की बात करें तो Prabhat Kumar, first female governor की बात करें तो द्रौपदी मुर्मू, वेरी इंपॉर्टेंट। हाँ, और फर्स्ट चीफ जस्टिस की बात करें तो जस्टिस विनोद कुमार गुप्ता। ये सब याद होने चाहिए आपको, याद होने चाहिए किसी भी कंडीशन में। मैं डेली थोड़ा-थोड़ा करा रहा हूं आपको, लेकिन आपको ये पूरा रटा हुआ होना चाहिए, ये ध्यान रहिए। आगे बढ़ते हैं हम। हाँ, चंपाई सोरेन, देखिए कुछ समय पहले की बात है। हाँ, आ, हेमंत सोरेन को, ठीक है, इलेक्ट एनफोर्समेंट डायरेक्टर ने क्या कर दिया, अरेस्ट कर लिया गया था on charges of money laundering. ये वो पर्सन थे, हाँ ठीक है, जो हट चुके। अभी क्रॉस नहीं बनाऊंगा नहीं तो मेरे प्रॉब्लम आ जाएगी, है कि नहीं। हाँ, तो ये इनका नाम था हेमंत सोरेन, और अब के जो, अ, सीएम है अब आपके, वो ये है, हाँ, चंपाई सोरेन, ठीक है। हाँ, अच्छा, हाँ, और ये इसकी जो है इसी टेलीग्राम ग्रुप पे आपको मिलेगी। हाँ, Surya Sir अंडरस्कोर English पे आपको मिल जाएगा। और झारखंड की जो, सॉरी, हरियाणा की जो टेस्ट सीरीज़ है उसके बारे में जो है अब 15 तारीख को टेस्ट है उसका, जो भी अगर, अ, हरियाणा की तैयारी कर रहे हैं वो, राइट। तो ये तो थी हमारी एक सिंपल सी छोटी सी क्लास, ठीक है। बाकी मिलेंगे अब हम कल फिर से इसी क्लास के अंदर। आ, ऐसी क्लास मैं अगले 10 दिन लगातार लाऊंगा, ठीक है, 10 दिन लगातार लाऊंगा। हाँ, सैटरडे का और मंडे का दोनों का पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाएगा आज ही। Okay then, thank you, have a nice day and God bless you. Thank you.